आपका इस शो में स्वागत है चलिए आपका घ्ञान बडाओँ था हम आपके अनिंदर केंड के अंडर केंडर किष नहीं करता सब कुछ तुम्हें करना पड़ता हैं Shutter speed कुछ सेट करो, aperture कुछ सेट करो, अपने हिसाब से जैसे merge फोडो कीचिने कीचो, कैमेरा की काई responsibility नहीं है, तब ही तो तुम बनोगे professional photographer, समझ गई, वैसे photographer नहीं होता है, अब तुम फोटोग्रफर प्रोफेशनल बनने ही वाले हो, तो yes or no, अब जब तुमने camera का अपना mode M तुम पे सेट कर दिया, तो तुम पहला सबसे काम करोगे, कि Shutter speed सेट करोगे, फिर aperture सेट करोगे, इससे क्या होगा, कि जो से तुमारी photo चाहिए, तुम फोटो के इंदर shallow depth of field चाहिए, और fast capture करनी है, तो तो तुम Shutter speed को slow, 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 no, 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 Shutter speed को तुम, जितनी बड़ी value हो सको उतनी चोड़ी value रखना, अब इससे क्या फादा होता है, कि जब सारा control तुमारे पास आजाता है, तो उससे तुम जैसी मर्जी photo चाहो वैसी ले सकते हो, पर कैमरा के अंदर, एडिट करने की जाके जाके ज़्यादा जिरूरत नहीं पड़ेगी, जैसी मर्जी photo कैमरा मे आजेगी, कम light वाली photo, जादा light वाली photo, shallow depth of field, infinity पे focus, साब कुछ एक साथ control करके अपना exposure करो, और एक बात और, ये सब के साथ तुम अपना ISO mode भी set कर सकते हो, अब ISO जब जब में आ जाता है, तो तुमारा complete photo पे control हो जाता है, मैं तुमें किल बताऊंगा, कि ISO mode गया होता है, अब तक, manual mode पे practice करते रहो, manual mode सबसे tough mode है, और इस प्रैक्टिस की बहुत जादा जरूरत है, जैसे तुम मैं आज को exam में समकी practice करते हैं, लिक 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 लिक, वैसे ही तुमे, manual mode में photo कीच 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 कीच